Welcome back, my name is Farhan Irfan Khan, हम पर्सनैलिटी डेवलपमेंट कोच। इस चैनल पे हम बात करते हैं थोड़ी इंटरटेनमेंट, थोड़ी लाइट, थोड़ी चीज़ों के बारे में। हम वीडियोस देखते हैं और उन पर डिस्कस भी करते हैं जो मुझे पसंद है। अगर आपको भी सेम कैटेगरीज के वीडियो पसंद आते हैं तो आप वो सेंड कर सकते हैं डेफिनेटली कमेंट सेक्शन में, हम वो भी देखेंगे, ठीक है। फिलहाल हम एक वीडियो देखने वाले हैं, वो है indian media latest की तरफ से, divine knowledge of Maulana of Pakistan. तो अगेन I would say, क्योंकि आपने अगर मेरा मेन चैनल देखा हो, वहाँ पर हम बहुत सारी चीज़ें सीखते हैं, साइकोलॉजी, ह्यूमन बिहेवियर, राइट, बहुत सारी चीज़ें सीखते हैं। तो उसमें मैंने आपको एक कॉन्सेप्ट समझाया था, अगर आपने नहीं देखा है तो वो भी ज़रूर जाके देखना, मेन चैनल पे फरहान इरफान खान चैनल का नाम है। तो बात यह है कि there are no absolutes in life. अगर आप ये कहते हो कि एक कंट्री में, हमारी कंट्री में सारे ही समझदार हैं, बस सारे ही समझदार हैं, और दूसरी कंट्री में सारे ही बेवकूफ़ हैं, तो आप क्या कर रहे हो, आप एब्सोल्यूट्स लेके चल रहे हो, राइट। एब्सोल्यूट्स कभी नहीं लेते। क्यों? क्योंकि आप नेचर को देखो, there are no absolutes, right. हर इंसान अलग है, हर व्यक्ति अलग है, हर जगह, हर पेड़, सब अलग है। There are more similarities, हाँ ये सही है, but they are not the same. तो वो आपको डिफरेंस समझना पड़ेगा, ठीक है। अच्छा, अब समझते हैं कि इनकी कहानी क्या है। ओके, प्ले।
मेरी तरफ से, मेरी टीम की तरफ से, बोल न्यूज़ की तरफ से तमाम देखने वालों को जो वतन में मौजूद हैं, वतन से बाहर मौजूद हैं, ईद की खुशियाँ बहुत मुबारक हों।
हमको घंटा फर्क नहीं पड़ता है।
साला ये दुख
ओके, ये फ़नी नहीं था, I am sorry.
खत्म नहीं होता बे।
हाँ बिल्कुल फ़नी नहीं था, मुझे लगा था ये फ़नी समझने की कोशिश है, फ़नी नहीं है वो। ओके, देखो, अंडरस्टैंड this, मुझे पता है वो कौन है और उन्होंने क्या क्या किया है, I understand वो कैसी बात करती हैं, I understand. It's just that कि आप अपने आप को उस लेवल पे नहीं गिराते, right. This is the difference. जब आ, हम एज इंडियंस खड़े होते हैं और जब पाकिस्तानी खड़े होते हैं ना, there should be a difference कि हम तुम्हारे लेवल पे उतर के नहीं बात करेंगे, राइट। तो आप देखेंगे अभी आदि पुरुष में भी हमने यही देखा था कि जब कोई इतना डिग्निफाइड हो, जब उसमें इतनी इंटेग्रिटी हो, कैरेक्टर हो, और वो ऐसी हरकतें करे, ऐसी लैंग्वेज यूज़ करे, तो it's not justifiable, ठीक है। तो जहाँ फ़नी है वहाँ फ़नी फ़नी करो, but this is not funny. If she is creating anybody तो ठीक है, it's fine, ठीक है, that is not funny. आगे चलते हैं।
अगर किसी भी सनातनी हिंदू से पूछा जाए ना कि तुम्हारे लिए धर्म पहले है कि देश पहले है, तो मैं गारंटी लेता हूँ 99% लोग यही बोलेंगे कि मेरे लिए देश पहले है। क्योंकि
सनातनी क्यों भाई, इंडियंस बोलेंगे। I am not sure आप किस वे में बात कर रहे हो, I am sure कि आपका वो मतलब नहीं होगा, but the point is this, I think सारी ही कम्युनिटी में majority of people will say this. It's just that कि क्या होता है ना कि जब तक आपके गले तक पानी नहीं आ जाता ना, आप चीज़ों को टालते रहते हो, राइट। तो जब तक, एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल मैं आपको बताऊं, जब तक सोसाइटी चल रही है, जब तक जिसे हम कहते हैं ना सिस्टम, सो कॉल्ड सिस्टम, वो जो सिस्टम जो है ना, जब तक वो काम कर रहा है ना, ये सारी हरकतें होती हैं, तू हिंदू, मैं मुस्लिम, तू indian, तू पाकिस्तानी, तू ऐसा, तू वैसा। जिस दिन बैंड बजती है ना सर, उस दिन वो पाकिस्तानी भी इंडिया का झंडा लेके चले जाते हैं, ठीक है, अपनी जान बचाने के लिए। और आपको हिंदू मंदिर में मिल, हिंदू जो है सॉरी मस्जिद में मिल जाएगा और मुस्लिम जो है वो मंदिर में मिल जाएगा आपको। जब जान पे बात आती है, जब सिस्टम फेल होता है ना, तब इंसान जो है फ़ौरन रास्ते पे आ जाता है। जब तक सिस्टम काम कर रहा है ना, तो जब तक जो है थोड़े नखरे ज़्यादा रहते हैं ना, पेट भरा होता है तो थोड़े नखरे ज़्यादा होते हैं, तो वो उस हिसाब से। बाकी आई थिंक कि majority of Indians will say कि india first, ठीक है। आइए चलते हैं।
देश रहेगा तो धर्म निभेगा ना।
सही बात है, ये बात है।
ये बात है। और यही सवाल अगर पाकिस्तान के मुसलमानों से पूछा जाए कि देश पहले है कि इस्लाम पहले, तो इसका जवाब मिलेगा आपको हम तो चलते पाकिस्तान।
उनका तो सुपड़ा ही साफ है सर, उनका तो मतलब क्या कहें,
बकचोदी ट्रैवल करती रहनी चाहिए, चलती रहनी चाहिए।
अच्छा सर,
ये वाला फनी था, ये वाला फनी था, ठीक है, पहले वाला नहीं था। आगे
आपके लिए कौन सी चीज़ ज़्यादा प्रायोरिटी रखती है, अहमियत रखती है या अव्वल आती है आपके नज़रों में, मज़हब या मुल्क?
मज़हब ज़ाहिर बात है, हम मुसलमान हैं और इस चीज़ पे हमें फ़ख्र भी है। और अगर हम मज़हब पे चलेंगे तो वो कभी भी हमारा मज़हब ये नहीं कहता कि आप अपनी कौमियत से हट जाएं, आप अपने वतन को छोड़ दें, बल्कि मज़हब पे अमल करके हम ज़िंदगी को उस तरह से गुजार सकते हैं कि हमारे मुल्क को फ़ायदा ही होगा।
मतलब मज़हब हमें ये सिखाता है कि अपने वतन से मोहब्बत करें।
बिल्कुल, जो पैट्रियोटिज़्म है वो हमारे दीन का हिस्सा है और हमारे दीन के अंदर तो आपका सोशल, पॉलिटिकल, इकोनॉमिक हर एक पर्सपेक्टिव है।
भाई बेहतर हुरे भी है, वो कैसे भूल गया, वो तो सबसे ज़रूरी है।
अल्लाह ताला तुझे जन्नत में बहत्तर हूरें अता फरमाएगा।
क्या है ये, आगे चलते हैं।
शर्म है कुछ?
ओके, ध्यान से सुनो। ओके, तो बेसिकली बात ये हो रही है कि आपका कंट्री पहले या आपकी रिलीजन पहले, ठीक है। चलो मैं तुम्हें इस पर एक बड़ी ही इंपॉर्टेंट चीज़ समझाता हूँ, ठीक है। आई होप कि आपको समझ में आएगा। तो सुनो, and this is for every Indian Muslim, ठीक है। इनका तो पूछ ही मत, इनको छोड़ो, ठीक है। अब देखो, जब भी एज indian मुस्लिम आपसे कोई पूछता है india first या रिलीजन फर्स्ट, राइट, तो ये बात समझो मेरे भाइयों, ये बात समझो, ही इज़ नॉट सेइंग, वो ये नहीं पूछ रहा कि आपका रिलीजन पहले या आपकी कंट्री पहले। उस बात का कॉन्टेक्स्ट समझो, उसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आप किसे सर पे बिठाते हो अपने, वो बात नहीं है। उसके पीछे एक हिस्ट्री है, उसके पीछे एक कॉन्टेक्स्ट है। समझो इस चीज़ को ध्यान से, ठीक है। एज अ मुस्लिम आपको क्या वो होता है ना, दिक्कत क्या हो जाती है ना कि हम चीज़ों को पर्सपेक्टिव में नहीं देख पाते, हम चीज़ों को कंपार्टमेंटलाइज नहीं कर पाते, ये दिक्कत है बहुत बड़ी हमारे साथ, ठीक है। तो अब जो मैं समझाने वाला हूँ ना, उस चीज़ को ध्यान से समझना कि बात क्या हो रही है, ठीक है। अच्छा सुनो, तो एक हिस्ट्री रही है भाई, एक हिस्ट्री ये रही है कि आज से सत्तर पचहत्तर साल पहले कुछ अक्लमंदों ने उठ के कहा कि साहब देखो हम साथ में नहीं रह सकते, हमें अपनी अलग जगह चाहिए, ठीक है।
उन्होंने अलग जगह ले ली, ठीक है। अब समझना इस बात को, टिपिकल चीज़ों में मत जाना, ध्यान से समझना इस बात को। उन्होंने अपनी जगह ले ली और जगह लेते ही कुछ ही हफ्ते बाद उनको सब्र नहीं हुआ, वो फिर कूद पड़े लड़ने के लिए वापस से और जगह के लिए, ठीक है। फिर क्या हुआ कि एक बार हुआ, दो बार हुआ, तीन बार हुआ, ठीक है, तीन चार बार लड़ाइयाँ हो चुकी, बार बार उन्होंने हमला करा, बार बार हमें जो है उनको जो है फाइट करना पड़ा उनसे, ठीक है। अच्छा, अब इसके बाद जो है मेजॉरिटी ऑफ जो मेजॉरिटी जो हमारी कम्युनिटी हम कह सकते हैं, कंट्री नहीं, मेजॉरिटी ऑफ कम्युनिटी जो है, मेजॉरिटी कम्युनिटी जो है वो बेसिकली क्या पूछ रही है कि सर देखो, कुछ लोग थे जिन्होंने कहा कि हमें ना अलग कंट्री चाहिए और बेस्ड ऑन रिलीजन चाहिए, ठीक है, और वो रिलीजन को दिखा करके हम पे हमला कर रहे हैं। तो कल को एक सॉरी एक एक्सटर्नल है और एक इंटरनल है, दो चीज़ें हैं इसमें, ठीक है। एक्सटर्नल बात ये हो रही है कि एक दूसरी कंट्री जो रिलीजन का बोल के हम पे हमला कर रही है, सो व्हाट्स योर चॉइस, आप किस तरफ खड़े होगे, अपनी कंट्री की तरफ या उनकी तरफ? तो आप indian पहले हो या आप मुस्लिम पहले हो? एक कॉन्टेक्स्ट ये है इस बात का, वो एक्सटर्नल से है, ठीक है। अब इंटरनल का सुनो, इंटरनल का भी एक सवाल है। इंटरनल का सवाल ये है कि सर कल को कानून बनता है, कल को कोई रूल आता है, कल को कोई स्कीम आती है, कल को कोई और चीज़ आती है, तो आप क्या देखोगे, मुस्लिम फर्स्ट या india first? काम वो होना चाहिए जो सब indian के लिए अच्छा है या मुस्लिम के लिए अच्छा है, या काम रूल वो बनना चाहिए जो सारे indian को फ़ायदा ये दे या फिर आ, सिर्फ indian मुस्लिम को फ़ायदा दे? आप indian पहले हो या आप मुस्लिम पहले हो? ये है इस बात का कॉन्टेक्स्ट। वो उसमें इंटरेस्ट नहीं है कि आप अपना रिलीजन जो है पहले रख रहे हो या बाद में रख रहे हो, उसको उस बात से कोई मतलब नहीं है। उसके दो सवाल हैं, जो भी सवाल पूछता है आपसे उसके दो इंपॉर्टेंट सवाल हैं। एक तो ये कि जब जंग होगी आप किस तरफ खड़े होगे, india की तरफ या दूसरी तरफ? तो एज अ मुस्लिम आप क्या जवाब दोगे? आप यही कहोगे भाई india की तरफ खड़ा होऊंगा, indian हूँ, राइट। तो इसमें आपको कोई गुनाह नहीं है, ठीक है, आपको कोई बुराई नहीं है इसमें। कहो और हक से कहो और तन के कहो कि yes I am Indian first, लड़ाई होगी तो मैं india की तरफ खड़ा होऊंगा ना, पाकिस्तान की तरफ थोड़ी खड़ा होऊंगा। तो ये एक बात हो गई। दूसरी, कल को अगर कोई कानून लाना हो, कोई चीज़ लाना हो, तो मैं क्या बनाऊंगा? वो बनाऊंगा जिसमें सबका फ़ायदा हो। पानी जाए तो सबके घर जाए, लाइट जाए तो सबके घर जाए, भाई इलाज जाए तो सबके घर जाए। मैं ये थोड़ी ना देखूंगा कि भाई ये तो ये तो मुस्लिम नहीं है भाई, मैं तो मैं पहले मुस्लिम के घर दो, इसको उसको बाद में देना। ऐसे तो नहीं करेंगे ना हम, ऐसा तो नहीं करेंगे ना। हमने देखा ना कोविड में कि जो है बहुत सारे मुस्लिम भी निकले थे, जो जो है उनको कंधा देकर लेके गए थे, बहुत सारे ऐसे मुस्लिम निकले थे, ठीक है। आप देख सकते हैं रिजवान सर थे और भी बहुत सारे मुस्लिम थे, ऐसा नहीं कि नहीं थे। आप चेक करें फेसबुक पे जाके या कहीं जाके आपको वीडियोस मिल जाएंगे। और ऐसा भी नहीं है कि हिंदू नहीं निकले, वो भी आए थे भाई हेल्प करने, राइट। तो क्या होता है कि ये दूसरा कॉन्टेक्स्ट है, दूसरा सवाल उसका ये है कि अगर india में कुछ करना हो तो आप क्या देखोगे, सबका हित देखोगे, सबका फ़ायदा देखोगे या सिर्फ अपनी कम्युनिटी का देखोगे, राइट। तो इसमें भी आप क्या कहोगे, इसमें भी आप ये कहोगे indian first, मैं indian हूँ पहले, राइट? तो मैं सबको लेके चलूँगा, मेरी जिम्मेदारी सब है। कल को अगर मैं as a prime minister, as a army chief, as a journalist, as a teacher, मैं ये तो नहीं करूँगा ना मेरी, अब मेरी मेरी क्लासेस है, ठीक है, फॉर एग्जांपल मेरी क्लासेस, अगर मेरी क्लासेस में कोई बच्चा आता है तो मैं क्या करूँगा, नहीं ये तो हिंदू है ना चार लोग, तो इनको नहीं, नहीं पहले पहली मेरी प्रायोरिटी जो है वो मुस्लिम है। तो आप ऐसे टीचर को पसंद करोगे? नहीं करोगे ना भाई, मेरी जिम्मेदारी सभी है, राइट? तो उस हिसाब से भी I am indian first. तो आज के बाद मौलाना, मौलवी जो भी तुमसे कुछ भी कहे, ठीक है, ये दो सवाल हैं, उसका सवाल इस्लाम से है ही नहीं, उससे मतलब ही नहीं है, ठीक है। ये दो इंपॉर्टेंट सवाल हैं कि कल को जंग होती है आप किसकी तरफ खड़े होगे, और दूसरा कानून या कोई भी चीज़ फ़ायदे की आएगी तो सबको मिलनी चाहिए, फ़ायदा सबका होना चाहिए, या फिर एक कम्युनिटी का होना चाहिए। तो दोनों ही सूरतों में आप क्या हो, indian पहले हो, राइट? तो इसमें कोई गुनाह नहीं है, कोई बुराई नहीं है, हक से ऊंची आवाज़ में कहो कि I am indian first, ठीक है।
हर पहलू है, ठीक है।
तो हर पहलू है। तो ज़ाहिर बात है हमें अगर जो है वो मज़हब पे अमल करेंगे हमारे पाकिस्तान को फ़ायदा होगा, हमारे वतन को फ़ायदा होगा। तो हमें
अच्छा, यही क्वेश्चन अगर मैं इंडिया के लोगों के लिए आपसे पूछूं, क्योंकि इंडिया में भी मुसलमान मौजूद हैं, अगर वो इंडिया हम पर हमला करता है या हम इंडिया पर हमला करते हैं, कोई भी सिचुएशन बनती है, कोई हमारे दरमियान झगड़ा होता है, तो जो इंडिया के मुसलमान हैं उनको क्या करना चाहिए कि अपने इंडिया के मुल्क के साथ वफा करनी चाहिए या अपने मुसलमान भाइयों का साथ देना चाहिए जो पाकिस्तान में मौजूद है?
देखें, जब
पूछने की ज़रूरत नहीं है, हक से और एकदम बोल्ड लेटर में लिखेंगे indian, ठीक है। आगे चलते हैं।
एक वक्त आएगा, ये अभी छोटी छोटी लड़ाइयाँ हैं कि इंडिया जो है वो ज़्यादती करता है मुसलमानों के ऊपर, क्योंकि वो वहाँ पे रहते हैं, उनका माल, उनके कारोबार, उनकी फैमिलीज़ वहाँ पे हैं, तो वो बहरहाल बर्दाश्त करते हैं।
इनका कुछ नहीं हो सकता, मैं बता रहा हूँ। मैं पता है इसीलिए ना मैं पाकिस्तानी इस पर वीडियो नहीं बनाना पसंद करता, थोड़ा सा मैं थोड़ा सा जो ना थोड़ा सोचता हूँ, क्योंकि क्या है ये गॉन केस है, ठीक है, मतलब इतना ज़्यादा ये ब्रेन वॉश है, इतनी इन ये अपनी ही रियलिटी में, ठीक है। तो एक तरीके से टाइम वेस्ट है, बट हम टाइम पास करने के लिए बैठे हैं तो, तो देख लेते हैं, ठीक है। प्ले।
मानते हो इस बात को, अपने देश में मुसलमान खुश हैं? हाँ। क्या मानते हो?
खुश है, बढ़िया है
ना, सही है।
भाई देश कोई भी हो, इंसान के जहाँ पर इंसान के आसपास लोग होते हैं जो उसके होते हैं अपने, उसके जेब में पैसा होता है और सड़क पे इज्जत होती है ना, तो कोई भी कंट्री हो वो खुशी रहता है, ठीक है। लेकिन अगर आपको ये तीन चीज़ें ना मिले तो आपको इंडिया भी बुरा लगेगा और आपको अमेरिका भी बुरा लगेगा, ठीक है। तो और वैसे भी इंडिया भाई हम बहुत खुश हैं। ये इनको क्या है कि लिख के दें, लेटर लिख के दें, क्या करें इनको, मतलब ऐसे आसमान पे लिखवा दें या किसी उस चीज़ से होता ना स्प्रे करते हैं जेट से, ऐसा कुछ करवा दें, इनको कैसे पता चलेगा। आगे चलते हैं।
क्या
के लिए सही है? आज ही खुश है।
खुशी है भैया, जब जब खुशी है, जब रह रहे हैं तो यहाँ यहाँ के हैं तो यहाँ तो खुशी रहेंगे।
तो वो नहीं बहुत बढ़िया है।
हमसे दिक्कत ना कुछ भी सही है, हम नहीं, हम तो खुश हैं, हमको परेशानी नहीं है। हम खुश हैं।
खुश हो इस देश में?
हाँ जी,
कुछ क्यों ना होते, कोई दिक्कत? कुछ दिक्कत ना है।
हम अपने भारत में बहुत खुश हैं।
आप खुश हैं कि नहीं?
हाँ भाई, उतने ही खुश हैं जितने बाकी सारी कम्युनिटीज़ हैं, जितने बाकी सारे लोग हैं। उनकी लाइफ में भी प्रॉब्लम्स है, हमारी लाइफ में भी प्रॉब्लम्स है। और ऐसा नहीं है कि कानून जो है सिर्फ एक बात माननी पड़ेगी, देखो हमारी पुलिस की एक बात माननी पड़ेगी, कभी ऐसा नहीं होता कि आपका नाम देख के या आपका रिलीजन देख के आपको रोक ले, ऐसा कभी नहीं होगा, ठीक है। बहुत मतलब मैंने तो आज तक ऐसे होता हुआ नहीं देखा, ठीक है। और जब भी अगर वो पकड़ेंगे तो दोनों को बराबर लेते हैं, ठीक है, ऐसा ही होता है। तो दिक्कतें हैं सबके साथ है, प्रॉब्लम्स होती हैं सबके साथ होती है, नाइंसाफ़ी भी होती है। तो ऐसा नहीं है कि सिर्फ एक कम्युनिटी को टारगेट होता है, सिस्टमेटिकली होता है, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। जैसा पाकिस्तान में होता है और वहाँ होता है, ठीक है। तो यहाँ ऐसा नहीं है, यहाँ हो जाता है क्योंकि कंट्री कितना बड़ा है, इतने ऑर्गेनाइज हम नहीं हैं, हम कोई इतने ज़्यादा सोफिस्टिकेटेड नहीं हैं, हमारे यहाँ दिक्कतें बहुत हैं, ठीक है। और क्या है कि हम उसे एक प्लेटफॉर्म पे, एक लैंग्वेज पे और एक सारी चीज़ पे नहीं ला सकते, it will create more problems, तो वो भी एक दिक्कत है। तो अब इस वो क्या बोलते हैं, अव क्या बोलते हैं उसको, सॉरी, अव्यवस्था में ही व्यवस्था है, ठीक है। <laughs> तो वो ठीक है, आगे चलते हैं। प्ले।
जी बहुत खुश हम खुश है बहुत।
पक्की बात?
अब हिंदुस्तान के लोग अवेयर हो गए इस चीज़ से कि जो तुम लॉलीपॉप बेचते हो वो बिकने वाला नहीं है।
तब्दीली आ गई।
कि आपके नज़दीक मज़हब ज़्यादा आपके नज़र में अहमियत रखता है या आगे आपके लिए या मुल्क आपके लिए ज़्यादा अजीज़ है, ज़्यादा अहमियत रखता है?
रिलीजन जो है ना, उससे कंट्री का कोई लेना देना नहीं है, समझो इस बात को। अगर आपको सड़क बनानी है तो उसमें क्या रिलीजन आप देख लोगे, क्या देख लोगे आप रिलीजन उसमें, ये बता दो भाई। इसमें तो वही देखोगे ना कि सड़क कैसी बन रही है, कौन बना रहा है, कितने टाइम में बना रहा है, क्या उसका टेंडर कितना कितने का भरा है, कितने टाइम में बनेगी, सही बनी है कि नहीं, इससे इससे रिलीजन का क्या लेना देना, राइट। तो क्या दिक्कत है कि ये लोग ना हर चीज़ में रिलीजन को घुसाड़ देते हैं, ठीक है, कि नहीं बस कंट्री मतलब रिलीजन, रिलीजन मतलब कंट्री। जब तक आप इन दोनों चीज़ों को सेपरेट नहीं करोगे, राइट, कि रिलीजन एक अलग चीज़ है भाई, पार्टी आएगी जाएगी, तो नेता नेता से थोड़ी ना रिलीजन चलता है। इस्लाम अपनी जगह है, उसकी अपना एक इम्पोर्टेंस है, उसकी अपनी एक वैल्यू है, ठीक है, हम बिलीव करते हैं, ठीक है, राइट, वो अपनी जगह है। मैंने क्या कहा आपसे कि मुस्लिम्स के साथ दिक्कत यह है कि वी कांट कंपार्टमेंटलाइज थिंग्स, हम उसे कंपार्टमेंट्स में नहीं रख सकते अलग अलग, हम पूरा रायता जो है मिक्स करके बैठते हैं सब, वहाँ से दिक्कतें शुरू होती हैं। आगे चलते हैं।
बस हमारा भाईजान ये दोनों बातें सही है, ठीक है, मुल्क भी अच्छा है और मज़हब भी है, लेकिन दोनों का मुकाबला करें, पहला मज़हब बाद में मुल्क।
पहले मज़हब बाद में मुल्क है।
देखो मुसलमान को ना समझ में नहीं आता, जब वो कहते हैं ना सेकंड रखो, उनको लग, लगता है कि अरे हम तो बेइज्जती कर रहे हैं, हम जो है कुछ गलत कर रहे हैं, राइट। वो ये नहीं समझते कि यार ये किस कॉन्टेक्स्ट में बात हो रही है। कॉन्टेक्स्ट वो नहीं है कि आप रिलीजन को कम रख रहे हो, कॉन्टेक्स्ट ये है कि आप जब हित देखोगे तो सबका देखोगे, आप जब चीज़ें देखोगे तो आप कंट्री के हिसाब से देखोगे, ना कि रिलीजन के हिसाब से, आप लोगों की ज़रूरत के हिसाब से देखोगे, ना कि रिलीजन के हिसाब से, राइट। वो कंपार्टमेंटलाइज नहीं कर सकते, ये दिक्कत है, ठीक है। आगे चलते हैं।
अच्छा चलें, आप इस तरह करें कि हमारे हम मुसलमान हैं, हमारा मज़हब इस्लाम है, मुसलमान हैं। अगर ईरान जो मुल्क
तीन बार और बोल देते हम मुसलमान हैं, ऐसा लगता है जैसे बहुत बड़ा तीर मार दिया इन लोगों ने, कुछ मुसलमान है मतलब। अब मैंने देखो हमारे यहाँ भी मुस्लिम हैं, हमारे यहाँ भी मौलाना आते हैं, मौलवी साहब आते हैं, हाफिज़ साहब आते हैं, राइट, कुरान सिखाने आते हैं। ऐसे मैंने कहीं नहीं देखे, ठीक है, जो चार बार अपने आप को हम मुसलमान हैं, तो मतलब क्या कौन सा तीर मार दिया तुमने ये बता दो, राइट। हमारे यहाँ तो यही कहते हैं भाई मुसलमान हो, कुछ जिम्मेदारियाँ निभा लो अपनी, राइट, उस, उस एंगल से कहा जाता है हम मुसलमान हैं, जैसे बहुत बड़ा एहसान कर दिया इन्होंने, ठीक है।
मुल्क है वो भी मुसलमानों का है, अफ़गानिस्तान है वो भी मुसलमानों का है, इस तरह इंडिया है उसमें मुसलमान है। अगर इन मुल्क में से कोई मुल्क हम पर हमला करता है और उनकी फ़ौज मुसलमान होगी तो क्या आप उनकी फ़ौज को अपने मुल्क की खातर या मज़हब की खातर आप छोड़ देंगे, उन्हें अपने मुल्क पर कब्ज़ा करने देंगे?
नहीं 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 नहीं।
अच्छा ये देखो, ये यहाँ पर क्या है, थोड़े से हिपोक्रेट हैं ये, इन लोगों को समझ में नहीं आता। तो दिक्कत क्या है कि यहाँ तो कहना है नहीं हम उन्हें नहीं छोड़ेंगे, लेकिन इन्हीं में से कुछ लोग कहेंगे कि नहीं क्योंकि वो मुस्लिम है ना तो उन्हें हमारा साथ देना चाहिए, राइट। देखो इट्स नॉट, ये मालूम है हम क्या करेंगे, हम मेन चैनल है जो हमारा, उस पर हम साइकोलॉजी जब समझते हैं ना कि how humans think, how humans behave, right, उनका पर्सपेक्टिव क्या होता है, वो वहाँ समझेंगे हम ये सारी चीज़ें, नहीं बहुत लंबा वीडियो हो जाएगा, ठीक है। आगे चलते हैं।
अगर इंडिया वाला हमला करता है तो हमने पाकिस्तान का,
अफगानिस्तान करता
और by the way Indian army में कोई ये नहीं देखने वाला कि मैं मुस्लिम हूँ तो मैं इसको छोड़ दूँगा, तुम्हारा टिकट वो और गुस्से में ज़्यादा जल्दी काट देगा, दूसरी पार्टी तो फिर सोच लेगी दो मिनट, ठीक है।
है, ये चलो ईरान करता है,
ईरान करते हैं अपना मुल्क का।
अब फिर मुल्क को क्यों पहले ले आए? अब मज़हब भी आप कह रहे हैं, मज़हब वो हमारे मज़हब के लोग हैं।
नहीं नहीं नहीं, वो भी उस अपने मुल्क का दिफा करे, हम अपने मुल्क का दिफा करें।
हम्म, ये सही है,
ये, ये सब दोगलापन है।
कि कोई मतलब कि आप पर हमला करे मुस्लिम कंट्री है तो क्या आप अपने मुसलमानों को अपने मुल्क की खातर मतलब कि जान से मार सकते हैं?
अगर दीन अगर अगर दीन का मसला होता है तो पहला इस्लाम का बात होता है, बाद में मुल्क का होता है।
तो वो भी तो इस्लाम के पैरोकार हैं।
नहीं वो तो ठीक है, पैरोकार अपना मुल्क में है, हमने अपने मुल्क में है।
बात तो वही आ गई ना, मुल्क के ज़्यादा अजीज है।
नहीं मुल्क नहीं, इस्लाम पहला बाद में मुल्क।
ये दो चार बंदे नहीं, पूरा पाकिस्तान पूरी तरीके से रेडिकलाइज है। सारे
रेडिकलाइज है। दूसरी बात यह है कि इनको ना, इनका ना जिसे हम कहते हैं ना, जो चीज़ हमें रियलिटी से कनेक्ट करती है, इनका वो सेंटर पॉइंट जो है ना वो थोड़ा सा मिसप्लेस्ड है, and it's in morality, values, ethics, social norms, सब जगह, ठीक है। इनका जो सेंटर है ना वो थोड़ा सा सरक चुका है, ठीक है। तो वो सारे जो रिजल्ट आते हैं वो गड़बड़ ही आते हैं, ठीक है। चलो आगे चलते हैं।
फटने को तैयार है, कभी भी फट जाएंगे भाई साहब। इसलिए तो आए दिन पाकिस्तान से आपको धमाकों की खबरें सुनाई देती रहती है।
हम्म।
वो क्यों होता है? क्योंकि सब के सब ये रेडिकलाइज।
Yes, yes, yes.
लेकिन अगर एक वक्त ऐसा आता है कि ओवरऑल इज्तिमाई तौर पर इंडिया ये डिसाइड करता है कि वो हमारे ऊपर हमला करेगा या वो इस्लाम को, तो उस उधर के मुसलमान ज़ाहरी बात है जो भी सच्चा मुसलमान होगा वो फिर मुसलमानों का ही साथ देगा।
तो उधर के मुसलमानों को क्या करना चाहिए?
अबे तो पाकिस्तानी
गलत फहमी में हो तुम, और बहुत बड़ी गलत फहमी में हो तुम, क्योंकि यही सोच, यही सोच लेकर कि मुसलमान की बात है, तुम कश्मीर पे चढ़ चुके हो, तुम्हें जूते पड़ चुके हैं, ठीक है, फिर भी तुम्हें नहीं समझ में आती ये बात कि मुस्लिम मुस्लिम करने से दुनिया नहीं चलती। That is not the reality. वो तुम्हारी रियलिटी, क्योंकि तुम्हारा सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन एक है, समझो। This is not about religion, this is about कि सोशली या फिर हम बोल सकते हैं एज ए सोसाइटी तुम्हारा सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन एक है कि हम सिर्फ अपनी पार्टी वालों की सुनेंगे, जो हम जैसा लगता है, जो हम जैसा बात करता है, जो आ, मतलब हमारी तरफ की बात करता है, हम सिर्फ उसकी सुनेंगे। जब आपका सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन एक हो जाता है ना, तो आपके गलत होने के चांसेस ज़्यादा हो जाते हैं, समझो। जब आपको एक मतलब ये बात मैंने सुनी थी कहीं, और चलो मैं तुम्हें एक छोटा एग्जांपल बता देता हूँ, सिंपल वाला। अगर आप जो है दोनों पैरों से चलोगे ना तो आप ज़्यादा सटीक तरीके से चल पाओगे। जब एक पैर से चलोगे ना तो it will be difficult, right. जाहिर सी बात है आप मिस कर जाओगे कुछ ना कुछ, आप गलत जगह चले जाओगे, आप उस स्पॉट पे नहीं जा पाओगे एग्जैक्टली। इनके साथ यही दिक्कत है कि इनकी सोर्स ऑफ इन्फॉर्मेशन एक है, ठीक है। आगे चलते हैं।
तुम काहे के मुसलमान हो, तुमने अफगानिस्तान में पैसे लेके हजारों लाखों लोग मरवा दिए और ये बनते हैं मुसलमानों के सगे। अबे थूकते भी नहीं है अफगानी तुम पे, और ऐसे indian भी नहीं थूकते तुम पे। इस पूरे ब्रह्मांड की सबसे गलीज कौम कोई है तो वो पाकिस्तान ही है।
तौबा तौबा तौबा, थारा मूड खराब कर दिया।
ये तो फिर अपने इंडिया के साथ वो जो उधर इंडिया मुसलमान हैं उनके साथ तो फिर वो इंडिया के मुल्क के साथ तो वो दो नंबरी हो जाएगी।
देखें, बड़े आसान से तरीके से आपको समझाता हूँ सेल्फ डिफेंस क्या चीज़ होती है।
हम्म।
हम किसी को छेड़ते नहीं, किसी पे हमला नहीं करते, लेकिन
ओ भाई साहब, ओ भाई साहब, ओ भाई साहब, ये दिक्कत है। मैं इसी की बात कर रहा हूँ। एक सोर्स ऑफ इन्फॉर्मेशन की यही दिक्कत होती है कि आप झूठ को सच मान लेते हो क्योंकि आपके पास दूसरा अल्टरनेटिव ही नहीं है। आगे चलते हैं।
अगर कोई बजिद है कि वो हमारे ऊपर, हमारी इज्जत के ऊपर, माल के ऊपर वो कब्ज़ा करेगा, तो फिर जब आखिरी रिजॉर्ट के
हम्म। हमारी नीयत ऐसी नहीं रही, सॉरी, हमारी नीयत ऐसी नहीं रही, हमने हिस्ट्री में कभी ऐसा काम नहीं किया है। और जनरली ये बात आप लोगों के लिए कही जाती है, पाकिस्तानियों, हमारे लिए नहीं कही जाती। <laughs> आगे चलते हैं।
तौर पर हम अपने माल को, इज्जत को बचाने के लिए कुछ भी
इंडिया के अब मुसलमानों को क्या करना चाहिए?
इंडिया के
जूते मारने चाहिए पकड़ के जब आप घुसेंगे तो।
मुसलमान देखें, अभी कोई, अभी कोई हम लोग किसी ऐसे यूनाइटेड प्लेटफॉर्म पे नहीं है कि हम लोग पूरी दुनिया के मुसलमान जो हैं तो वो इकोनॉमिकली इतने ज़्यादा पिसे हुए हैं कि उनकी सोच
क्या करेंगे? अब इकट्ठे नहीं है।
एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, अगेन विक्टिम कार्ड। क्यों पिसे हुए हैं? क्या वजह है उसकी? कभी सोचा है?
अगर आप मुस्लिम हैं, अगर आप लोग जो देख रहे हैं, अगर आप मुस्लिम हैं तो सर उसकी वजह हमारी है। जब आप पचास साल से चार लोग हर संडे घर पे पहुंचा कर ये कहोगे कि दुनिया चार दिन की है, आप नमाज़ पढ़ने आए, क्या उसके साथ आप ये नहीं बता सकते कि अपने बच्चे से कहें कि नमाज़ पढ़ने के बाद पढ़ाई पे ध्यान दे, कुरान पढ़ने के बाद पढ़ाई पे ध्यान दे, राइट? अगेन मैं एजुकेशन सिस्टम का बहुत ज़्यादा फ़ैन नहीं हूँ, डिग्री से ज़्यादा काबिलियत की ज़रूरत होती है, राइट? बट बात यह है कि आप आपने जब एक पर्सपेक्टिव ही उसको ऐसा दिया है, आप यही बात प्रोपेगेट कर रहे हो, लोग बहुत सारे लोग नहीं मानते, बहुत सारे लोग तो जो है कहते हैं कि नहीं कोई ज़रूरत नहीं, अभी नहीं आ रहा, वो ट्यूशन जा रहा है, राइट? तो होता है, बट it's just that कि आपने खुद ही अपने आप को इतना क्रिपल कर लिया है कि अब कोई क्या करेगा। आगे चलते हैं।
सोच जो है वो उस लेवल पे नहीं है कि वो यूरोपीय यूनियन जैसे, यूनाइटेड नेशन जैसे बड़े प्लेटफॉर्म्स पे सब इकट्ठे हो सकें, जिस तरह के सारे शैतान इकट्ठे हैं, जिस तरह
एक मिनट एक मिनट, कौन से शैतान इकट्ठे हैं यार? मतलब हद है इन लोगों की, जो इन लोगों की रियलिटी है, जो जिस तरीके की दुनिया इन्हें दिखाई गई है, हद है, ठीक है। कौन शैतान है यार? मतलब तुम खुद सोचो, मुस्लिम्स वहीं जाते हैं वेस्टर्न कंट्री में, बेस्ट लाइफ जी रहा है, ठीक है, आपकी पर कैपिटा इनकम ज़्यादा है, आपको फैसिलिटीज़ ज़्यादा मिलती हैं, आपको राइट्स भी इक्वल मिलते हैं, वही चीज़ आपको मिडिल ईस्ट में नहीं मिलती, फिर भी वो शैतान है यार। कैसे शैतान है ये? मतलब ये अजीब शैतान है जो घर बुलाता है और पूरी इज्जत भी देता है, ठीक है, और ज़रूरत पड़ने पे आपको हेल्प भी देता है, आपको एड भी देता है, फिर भी वो शैतान है यार। ये कैसा शैतान है? ठीक है, आगे चलते हैं।
की सारी यूरोपी जो यूनियन के अंदर जो सारी कंट्रीज़ यूनाइटेड नेशंस में सारी लॉबीज़ इकट्ठी हैं, क्योंकि वो इकोनॉमिकली स्ट्रॉन्ग हैं।
तो आप भी हो जाओ चचा, कौन रोक रहा है आपको?
अबे तो जाहिलो तुम भी स्ट्रोंग हो जाओ, क्यों पेटियां लगा लगा के फटे जा रहे हो तुम?
हाँ
बम फोड़ने के बाद हमें हूरें मिलेंगी।
I think so मेरे ख्याल में मज़हब ज़्यादा प्योरिटी रखता है क्योंकि हम जिस नक्शे कदम पर चल रहे हैं।
अगेन राइट, सॉरी, वो हमारा जो है मोबाइल जो है उसकी बैटरी डाउन हो गई थी। एनीवेज, हम बात ये कर रहे थे कि अगेन इन लोगों को ना पर्सपेक्टिव समझ में नहीं आता कि बात किस पर्सपेक्टिव में हो रही है। अगेन उसने क्या कहा कि मज़हब जो है वो ज़्यादा प्योरिटी रखता है। सर प्योरिटी से कंट्री नहीं चलती, यही सच्चाई है, ठीक है। अगर बाय द बुक india भी चलने लगे ना तो it will collapse, ठीक है। बाय द बुक नहीं चल सकते आप, it is not possible, practical life में नहीं हो सकता वो, ठीक है। अगर आप पुलिस वालों के पास भी जाते हो ना, मैं आपको बताता हूँ बुक में क्या लिखा है और रियलिटी में क्या होता है, ठीक है। बुक में लिखा है कि साहब वो कैदी जो आएगा वो जेल में बंद रहेगा तो वो बंद रहेगा, जो हवालात के अंदर बंद रहेगा, पुलिस स्टेशन के अंदर वो बंद रहेगा। रियलिटी पता है क्या है? रियलिटी है कि वो जो चोर है ना, जो अभी हवालात में था, उसी को दस रुपये का नोट दिया जाएगा, कहा जाएगा कि सुनो बाहर से आके चाय लेकर आओ, चाय लेकर आओ हमारे लिए। और वो गधा जो है वो जाएगा, चाय लेके वापस भी आएगा और फिर वापस आके अंदर चला जाएगा, राइट, फिर अंदर जाके बैठेगा। There is a big difference between what's in the books and practical life. हम जितना हो सके, हमने एक, हम बोल सकते हैं हमने एक पैमाना बना लिया है, हमने एक स्टैंडर्ड बना लिया है, हम उसे आइडलाइज करते हैं, उस पर फॉलो करने की कोशिश करते हैं, right, that is the right thing to do. But ऐसा नहीं हो सकता, ठीक है। और जिस प्योरिटी की आप बात कर रहे हो, कंट्रीज प्योरिटी पे नहीं चलते, यही बात इन्हें नहीं समझ में आती। आगे चलते हैं, ठीक है, एक मिनट रुक जाओ, प्ले।
वो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, जिन्होंने अपनी बहुत सारी मुश्किलों के बाद हमें ये इस्लाम
इंटरेस्टिंगली जो आप बात कर रहे हैं, उतनी ज़्यादा इस्लाम पे तो सऊदी अरेबिया भी नहीं चलता, उतने ज़्यादा इस्लाम पे नहीं चलता, ठीक है, मतलब बहुत ज़्यादा इस्लाम पे चलता है, लेकिन उतना नहीं जो लिखा बाय द बुक नहीं चलता, ठीक है, क्योंकि नहीं चल सकता, इट्स नॉट पॉसिबल, ठीक है। चले आगे चलते हैं।
दिलवाया है। तो मेरे ख्याल में द इस्लाम इज़
तो क्या हमने मुल्क
तो एक मिनट एक मिनट चाचा, एक मिनट एक मिनट एक मिनट, इस्लाम से याद आया, मेरे बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ याद आई, इतनी स्टाइलिश दाढ़ी रखने के लिए कब कहा आपसे, ये कब हुआ? और ये जो आप देख रहे हैं, ये जो ये बना हुआ है, ये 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 भी नहीं कहा। मैं वही बता रहा हूँ ना आपको कि इन्हें समझ में नहीं आता, दे कांट डिफ्रेंशिएट बिटवीन कि बात क्या कर रहे हैं, रियलिटी क्या है, सही क्या है, गलत क्या है। इनका सेंटर पॉइंट जो है वो थोड़ा सा हिला हुआ है। आगे चलते हैं।
आसानी से हासिल किया?
जी सर, सॉरी
क्या हमने मुल्क आसानी से हासिल किया? दीन
हाँ हाँ बिल्कुल आसानी से हासिल किया है सर। आपके जो सो कॉल्ड जो जो है फादर ऑफ द नेशन है, वो अड़ गए थे अपनी बात पे, ब्रिटिश ने हेल्प की और ज़बरदस्ती आपने प्रेशर डालने के लिए दंगे वगैरह करवाए, ठीक है, आसानी से ही मिलाए। अगर लड़के लेना होता ना तो आपके जो है पसीने छूट गए होते, ठीक है, और वो हो गया था क्योंकि आपने धोखे से कश्मीर पे जो चढ़ाई की थी उसके बाद आपको बहुत मारा हमने। आगे चलते हैं।
तो हमने मुश्किलों से हासिल किया ही है, क्या हमने मुल्क आसानी से हासिल किया?
कुछ नहीं किया,
सर, फर्स्ट ऑफ ऑल मुल्क की बात नहीं है, मुल्क बाद में है, ठीक है, और ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह पहले है,
मुल्क बाद में।
बस यही दिक्कत है इनके साथ, भाई यही दिक्कत है इनके साथ, ठीक है, कि ये डिफ्रेंशिएट नहीं कर पा रहा है। भाई ला इलाहा इल्लल्लाह आपका एक पर्सनल बिलीफ है, समझें इस बात को। आपका एक बिलीफ है, इनका एक बिलीफ है, इनका एक बिलीफ है, राइट। तीन चार लोग यहाँ पर खड़े हुए हैं, तीन लोग, ये चार शायद साइड में, तो ये इन सब का बिलीफ है, ठीक है, अच्छी बात है, आप बिल्कुल मानें, आप बिल्कुल जो है उसकी इज्जत करें, करना भी चाहिए। लेकिन दिक्कत क्या है कि ये चीज़ और जो बात चल रही है ना, जो कॉन्टेक्स्ट है, वो दोनों चीज़ें कम्प्लीटली डिफरेंट है। आगे चलते हैं,
ठीक है, तो इस वजह से ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह हमारी हर सांसों से पहले है।
अच्छा सर, आप कह रहे हैं कि मुल्क से ज़्यादा
प्रैक्टिकल नहीं है ये बात, लेकिन ठीक है आगे चलते हैं।
मज़हब अजीज़ है। मेरे इस सवाल का फिर जवाब दें कि अगर कोई इस्लामी मुल्क है, हमारे हमसाया मुल्क ही अफ़गानिस्तान ले लें या ले लें अपना ईरान ले लें, इनमें से कोई हम पर हमला करता है या हमारी इनके दरमियान जंग लगती है, कोई मसला बनता, कन्फ्लिक्ट होता है, तो आपको क्या लगता है कि हम अपना मुल्क बचाने के लिए अपने उस उन मुसलमानों को, भाइयों को मार देंगे, या इस्लाम बचाएंगे या मुल्क बचाएंगे?
सर अगर सर बात अगर इकोनॉमी की हुई तो फिर तो हम लड़ेंगे।
इकॉनमी के नहीं, जो अगर बात आ गई आपके मुल्क की सालमियत पर।
कुछ यूट्यूबर्स जो हैं वो क्वेश्चन पूछ के एजुकेट करने की कोशिश कर रहे हैं पाकिस्तानी पब्लिक को, but it's a very difficult task, ठीक है। आगे चलते हैं।
एक तरफ आपका मुल्क है कि आपके मुल्क के दरमियान जंग मतलब लग गई दोनों इस्लामी ममालिक के दरमियान, एक तरफ आपका मुल्क है और एक तरफ आपका मतलब कि ना मज़हब है, मजहबी लोग हैं सामने, तो आप क्या बचाएंगे, मुल्क बचाएंगे या मजहबी लोग बचाएंगे?
सर पहले तो हम कोशिश करेंगे सुलह सफाई से काम हो जाए।
सुलह सफाई नहीं
और ये देखो, ये ये दिक्कत है ना इनके साथ, इनकी पब्लिक कुछ कहती है और जो करने वाले हैं वो कुछ और ही करते हैं। वो उन्होंने कब सुलह सफाई की, वही तो हमला करते हैं बार बार। आगे चलते हैं।
तो सर ज़ाहिर सी बात है हमें मज़हब को मज़हब को ज़्यादा प्रायोरिटी देनी।
ऐसे रिपोर्टर होने चाहिए जो इन पाकिस्तान
अभी वो यही कह रहा है, अभी भी वो यही कह रहा है कि मज़हब को ज़्यादा प्रायोरिटी देनी चाहिए, राइट। क्योंकि देखो क्या है कि they don't understand, ठीक है, इनमें वो जिसे बोलते हैं ना सूझबूझ, समझदारी, या हम बोल सकते हैं कि जो प्रैक्टिकल लाइफ है उसे देखने का नज़रिया, वो है ही नहीं, राइट। ये हम एक तरीके से बोल सकते हैं बेवकूफ़ हैं, एक तरीके से हम बोल सकते हैं मासूम है। मतलब ऐसा मत समझो कि मैं मासूम बोल रहा हूँ, it's just that कि एक तरीके से हम बोल सकते हैं, राइट। आगे चलते हैं।
पाकिस्तानी को गोल गोल घुमा दे, ये इसी में फंस जाएंगे, क्योंकि दिमाग नाम की तो कोई चीज़ है ही नहीं ना इनके पास में। इनका दिमाग चलता है सिर्फ फोन देखने में, बेहतर हुरों में।
क्योंकि ये इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान है।
ये यार, ये कसम से आगे चलते हैं
कि आपके लिए इस्लाम ज़्यादा अहमियत रखता है या इस्लाम पहले है या मुल्क पहले है?
सर बात यह है कि हमारे लिए तो इस्लाम पहले अहमियत रखता है, इस्लाम के बाद मुल्क है और मुल्क के बाद हमें।
अच्छा, मैं
बहुत जानदार, मतलब सबके वही सेम सेम है, ठीक है। थोड़ा अपन इसको फास्ट कर लेते हैं क्योंकि बहुत लंबा वीडियो हो रहा है, ठीक है, बहुत ज़्यादा लंबा हो रहा है, तो इसको ज़रा सा अपन जो है डबल स्पीड पे कर लेते हैं।
एक आपको मिसाल दूं या आपसे मेरा ये क्वेश्चन ये भी बनता है, फिर आप जिस तरह कहा कि इस्लाम मज़हब पहले हमें अजीज़ है, नो डाउट मुझे भी अजीज़ है। अच्छा, अगर मैं आपको एक बात कहूँ, हम मुसलमान हैं और हमारा हमसाया मुल्क है ईरान, वो भी मुसलमान है और अफगानिस्तान भी मुसलमान है, ठीक है, अगर फ़र्ज़ कर लें कभी ऐसा हो कि ईरान या अफगानिस्तान या कोई इस्लामी मुल्क हम पर हमला करता है, तो आप फिर क्या अपने मुसलमानों को इजाज़त देंगे कि पाकिस्तान पर कब्जा कर लें?
नहीं सर, ऐसे तो हम हरगिज़ उनको नहीं कहेंगे कि हमारे मुल्क पे आके ऐसे काबिल हो जाएं।
हिपोक्रेसी की भी सीमा होती
नहीं, जिस तरह आप कह रहे हैं ना कि इस्लाम पहले है,
ये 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 हिपोक्रेसी नहीं है, इन्हें समझ ही नहीं है। आगे चलते हैं।
वो हमारे इस्लामी भाई हो गए ना,
वो वो हमारे इस्लामी भाई हैं, लेकिन हर बात का चाहे आप एक हज़ार साल भी जंग लड़े ना, उसका मसला होता है आपस में मिल बैठ कर वो मसला हल किया जाता
मतलब सुलह सफाई एंड पर
नहीं होता है हक की बुनियाद पर, सही की बुनियाद पर। और जब आप अपने खुद के बिलीफ के चलते, हम रिलीजन की बात नहीं कर रहे हैं, हमको जो सिखाया गया, इनको जो सिखाया गया इनको, ठीक है, वो उस बिलीफ के चलते आप जब सही और गलत, गलत को सही और सही को गलत करने लगते हो ना, तो फिर ये दिक्कतें आती हैं। आगे चलते हैं।
है। ठीक है।
एक सवाल किया था ना कि आपके लिए दीन ज़्यादा, मज़हब ज़्यादा अजीज़ है या मुल्क, तो आपने कहा मज़हब ज़्यादा अजीज़ है।
हम्म।
तो मैंने आपसे पूछा था अगर कोई, क्योंकि हम मुसलमान हैं, तो क्या फिर कोई मुसलमान कंट्री या कोई मुसलमान इंडिया में मुसलमान, इंडिया काल में हम पर हमला करता है और उसमें उनकी फ़ौज में ज़ाहिर बात है मुसलमान भी होंगे, उनकी फ़ौज में मुसलमान भी होंगे, तो क्या आप उन मुसलमानों को छोड़ देंगे, उन मुसलमानों को कब्जा करने देंगे अपने मुल्क पर?
नहीं सर, हम किसी को ऐसी ना ना कंट्री पहले नहीं, इस्लाम पहले, हमारा मुल्क।
तो फिर कंट्री पहले होगी ना।
ये।
ये जो है ना कंपार्टमेंटलाइज नहीं कर पाते, यही मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ आपको। ये कंपार्टमेंटलाइज नहीं कर पाते क्योंकि इनको ये बताया गया है कुछ लोगों ने अपनी दुकान चलाने के लिए कि नहीं, यू कांट डू दिस, आप ये कर ही नहीं सकते। भले ही उस बात का कॉन्टेक्स्ट क्या है वो नहीं देखना है आपको, वो किस लेवल पे बात हो रही है, कहाँ बात हो रही है, यू नो कंपार्टमेंटलाइज नहीं करना उस चीज़ को। आप बस सबको होल होलिस्टिकली लेके चलो, एक ही पिक्चर में सबको रख के चलो, राइट। वो तो इस वजह से फिर ये होता है कि आप कंक्लूजन पे नहीं आ पाते। आगे चलते हैं।
इस्लाम के नाम पे बना है हमारा मुल्क, बना इस्लाम के नाम पे है।
इस्लाम के नाम पर बना ना,
इस्लाम पहले है, उसके बाद हमारा मुल्क है। तो हमारे मुल्क पे अगर दूसरा कोई आकर काबूज हो जाए, चाहे ईरान हो जाए, चाहे अफगानिस्तान हो जाए, चाहे मुसलमान है, उनकी उनकी कंट्रीज अपनी है, हमारी अपनी है, ठीक है, उनकी अपनी है, हमारी अपनी है, लेकिन पहले हमारा मज़हब इस्लाम, उसके बाद हमारा मुल्क।
तो वो भी तो मुसलमान है, मज़हब फिर पीछे हो गया।
हाशिम।
अच्छा सर, आपके नज़दीक मज़हब पहले या मुल्क पहले?
मुल्क।
मुल्क ज़्यादा अजीज़ है, मज़हब से ज़्यादा आप अजीज़ मतलब कि मुल्क को समझते हैं?
मुल्क अच्छा है।
मुल्क अच्छा है। ये मतलब अगर आपके मज़हब के लोग, फ़र्क इस्लाम के लोग आपके मुल्क पर हमला करते हैं तो आप मज़हब के लोगों को बचाएंगे कि अपने मुल्क को बचाएंगे?
अपने मुल्क को बचाएंगे।
अपने मुल्क की खातिर अपने मज़हब के लोगों को मार डालेंगे?
मार डालेंगे।
ये है सच्चा इंसान। रियलिटी में देश ही सबसे पहले होता है। वो जिस भी धर्म को मजहब को मानता है वो बाद में होता है, पहले देश होता है। देश होगा तो तुम धर्म मजहब और जो भी तुम्हारे वार त्योहार मनाओगे ना। जब देश ही नहीं होगा, देश पे दुश्मन काबिज हो जाएगा तो फिर तुम क्या करोगे भाई? इसलिए देश सबसे
इन्हें नहीं समझ में आती, इन्हें नहीं समझ में आती ना सर कि असली में दुनिया चलती कैसे, इन्हें नहीं समझ में आती। आगे चलते हैं।
और नहीं तो क्या।
और आप लोगों के लिए देश पहले कि धर्म या मजहब, कमेंट करके आप भी जरूर बताइएगा। आप लोग अपना ख्याल रखें, आपका आखिर पाकिस्तान से जय हिंद, वंदे मातरम, जय श्री राम, जय श्री राम, जय श्री राम।
India first sir, India first. आगे चलते हैं। ओके तो ऑलराइट, तो बड़ा ही लंबा सा वीडियो हो गया, बहुत लंबा वीडियो हो गया। आई होप कि आप लोग बोर ना हुए हो। एंड, uh, अगर आप चाहते हो कि मैं और वीडियोस ऐसे देखूं जो कि मतलब मेरे सर पे जो है ऐसा बोझ है ना, मतलब देखना पड़ेगा, बिकॉज क्या होता है कि इन्हें देख देख के ना आपका आई क्यू पॉइंट्स कम होने लगते हैं। ओ माय गॉड, इतने ज़्यादा बेवकूफ़, ठीक है। तो, uh, अगर आप चाहते हो फिर भी मैं बर्दाश्त करूँ तो मैं देख लूँगा। uh, आप ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताएं और लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें, ठीक है। और मिलते हैं, जो भी मैंने बातें बताई हैं अगर आप, आपको उसमें कुछ एडिशन करना हो, कुछ इसमें बात करनी हो, ऐड करना हो, तो आप बिल्कुल कमेंट सेक्शन में कर सकते हैं। लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलना। मिलते हैं दूसरे वीडियो में, अपना ख्याल रखें।